Welcome to zero Se Genius Tak के आज के एक और नए स्पेशल वीडियो quiz Test में आपका एक छोटा सा टेस्ट करेंगे, जिनमें आपसे पूछे जाएंगे gk gs के 25 ऐसे सवालों को जो अक्सर आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, महाराणा प्रताप बुलबुल किसे कहते थे? आपको इस प्रश्न का आंसर सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। महाराणा प्रताप बुलबुल किसे कहते थे? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अपने घोड़े को। क्वेश्चन नंबर टू, क्यूराइल किस महासागर की ठंडी जलधारा है? क्यूराइल, सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, प्रशांत महासागर। क्वेश्चन नंबर तीन, विश्व भारती की स्थापना किसने किया था? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, रविंद्रनाथ टैगोर ने। क्वेश्चन नंबर फोर, झीलों का अध्ययन क्या कहलाता है? सही आंसर है option number A, limnology. Question number five, विश्व मलेरिया दिवस हर साल कब मनाया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 25 अप्रैल को। क्वेश्चन नंबर सिक्स, चीन की मुद्रा क्या है? राजधानी तो आपको पता है। चीन की मुद्रा क्या है? सही आंसर है option number B, yuan. Question number seven, Jain धर्म में कुल कितने तीर्थकर हुए? जैन धर्म में कुल कितने तीर्थकर हुए? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 24। क्वेश्चन नंबर एट, वायुमंडलीय वायु में कितना प्रतिशत ऑक्सीजन होता है? वायुमंडलीय वायु में कितना प्रतिशत ऑक्सीजन होता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 21%। क्वेश्चन नंबर नाइन, अर्थशास्त्र का जनक किसे माना जाता है?
सही आंसर है option number C Adam Smith को। क्वेश्चन नंबर टेन, मुस्लिम लीग का प्रथम सम्मेलन कहां पर संपन्न हुआ था? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी अमृतसर और इसकी स्थापना 1906 ईस्वी में हुआ था। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फ़ोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस में और करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, अलमाटी बांध किस नदी पर स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी कृष्णा नदी। क्वेश्चन नंबर बारह, हमारी सांस्कृतिक धरोहर के लेखक कौन है? हमारी सांस्कृतिक धरोहर के लेखक, तो आंसर है option number C doctor Shankar Dayal Sharma. Question number तेरह, दक्षिण अमेरिका में घास के मैदान को किस नाम से जाना जाता है? सही आंसर है option number B Pampas. Question number चौदह, अंतिम मुगल सम्राट कौन था? अंतिम मुगल सम्राट कौन था? आंसर है option number D Bahadur Shah Zafar. Question number पंद्रह, राज्यपाल को वेतन कितना प्रदान किया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी साढ़े तीन लाख रुपए पर मंथ दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर सोलह, मूल अधिकारों का संरक्षक किसे कहा जाता है? मूल अधिकारों का संरक्षक किसे कहा जाता है? आंसर है ऑप्शन नंबर बी न्यायपालिका को। क्वेश्चन नंबर सत्रह, बंगाल का आतंक किसे कहा जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए जलकुंभी को। क्वेश्चन नंबर अठारह, विश्व में कॉफी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है?
सही आंसर है option number A Brazil. Question number 19, धान का खैरा रोग किसकी कमी से होता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी जस्ता यानी कि जिंक की कमी से। क्वेश्चन नंबर 20, सिनेमा का आविष्कार किसने किया था? सिनेमा का आविष्कार किसने किया था? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए निकोलस और जीन लुमिये ने। क्वेश्चन आगे है, भारतीय विश्वविद्यालयों की स्थापना किसके शासनकाल में किया गया? सही आंसर है option number B Lord Canning. Question number 22, Alaknanda और मंदाकिनी नदियों का संगम कहाँ होता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी रुद्रप्रयाग में। क्वेश्चन आगे है, जनगणना किस सूची के अंतर्गत आता है? जनगणना किस सूची के अंतर्गत आता है? आंसर है ऑप्शन नंबर ए संघ सूची। क्वेश्चन नंबर 24, श्वेत फास्फोरस को सदैव किसमें रखा जाता है? श्वेत फास्फोरस को कहाँ रखा जाता है? आंसर है ऑप्शन नंबर सी किरोसिन के तेल में। क्वेश्चन नंबर 25, भारत के किस राज्य में पहली बार गैर कांग्रेस से सरकार बनी थी? भारत के किस राज्य में पहली बार गैर कांग्रेस से सरकार बनी थी? आंसर है ऑप्शन नंबर बी केरल। तो आपके लिए एक सवाल है, सौर ऊर्जा किससे प्राप्त होती है? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना है और वहां पे लिखना है क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। तो मिलता हूं फिर अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।